एक बार की बात है, होशियारपुर नामक गांव में एक स्कूल था, जिस स्कूल में चार दोस्त पढ़ा करते थे। उनकी दोस्ती बहुत ही ज़्यादा गहरी थी। चारों दोस्त पढ़ाई में बहुत ही ज़्यादा होशियार थी। वो हमेशा एक दूसरे की मदद करती थी। चारों की दोस्ती की मिसाल स्कूल के अंदर दी जाती थी और उनकी दोस्ती से कुछ स्टूडेंट्स जलते भी थे। वो उनकी दोस्ती तोड़ने के लिए तरह तरह के प्लान भी बनाया करते थे, लेकिन उनकी दोस्ती इतनी गहरी थी कि किसी की कोई चाल, कोई प्लान काम नहीं करता। ऐसे ही समय बीत रहा था। ऐसे ही एक दिन स्कूल में नेहा, सोनाली और काव्या पढ़ने नहीं आती, सिर्फ सुरभि ही आती है। सुरभि को अकेला देखकर दीप्ति उसके पास जाती है। ओ, तो आज सुरभि अकेले बैठी पढ़ाई कर रही है, तुम्हारे तीनों दोस्त नहीं आई? नेहा की तबीयत ठीक नहीं, सोनाली और काव्या दोनों बहनें शादी में गई हैं। सुरभि, कभी-कभी मुझे तुम्हारे पर बहुत तरस आता है। सच में तुम बहुत ज़्यादा नादान हो, भोली हो, क्योंकि तुम्हें अपने दोस्तों की चालाकियां नज़र ही नहीं आती। सुरभि, तुम्हें ऐसा लगता है ना कि तुम्हारी तीनों दोस्त तुमसे प्यार करती हैं, लेकिन ऐसा नहीं है, क्योंकि तुम गरीब हो ना, और गरीबों से कोई दोस्ती नहीं रखता। ऐसा कुछ भी नहीं है, हम चारों दोस्त हैं और दोस्ती में अमीरी गरीबी नहीं देखी जाती। मुझे तुमसे झूठ बोलकर क्या मिलने वाला है, मैं झूठ नहीं बोल रही। दो दिन पहले नेहा एक रिंग लेकर आई थी डायमंड की। मैंने तीनों को आपस में बातें करते हुए सुना। उन्होंने कहा कि उनके ग्रुप में जो गरीब दोस्त है उनकी सुरभि, उसे इस रिंग के बारे में पता नहीं चलना चाहिए, वरना वो नज़र लगा देगी, क्योंकि उसने तो ऐसे रिंग देखी ही नहीं होगी। अगर तुम्हें यकीन नहीं आ रहा तो खुद आजमा कर देख लेना। सुरभि को दो दिन पहले वाली बात याद आती है। उसने तीनों को आपस में बातें करते हुए देखा था और वो उससे कुछ छुपा रही थी। क्या छुपा रही थी उसे ये नहीं पता था। उसने तीनों से पूछने की भी कोशिश की थी, लेकिन तीनों ने सुरभि को कुछ भी नहीं बताया था। दीप्ति की यह बातें सुनकर उसके मन में शक का बीज उग जाता है। अगले दिन तीनों दोस्त स्कूल में आती हैं। सोनाली, नेहा और काव्या दोबारा से वो रिंग निकालती हैं और सुरभि के आने से पहले पहले छुपा देती हैं। सुरभि उनसे कहती है, तुम तीनों मुझसे क्या छुपा रही हो, मुझे क्या नहीं दिखा रही?
ओह अच्छा समझी, मैं गरीब हूँ ना, इसलिए तुम तीनों मुझसे बातें भी छुपा रही हो, चीज़ भी छुपा रही हो, मुझे ना कुछ बताना चाहती हो और ना ही दिखाना चाहती हो, क्योंकि मैं गरीब हूँ ना। सुरभि तुझे क्या हो गया है? मैं तुझे सुबह से देख रही हूँ, मुंह फुलाकर घूम रही है। अगर तुझसे कोई सवाल पूछ रही हूँ तो उसका सीधा जवाब भी नहीं दे रही और अब यहाँ आकर उल्टी सीधी बातें करने लगी। हमारी दोस्ती में अमीरी गरीबी कब से आने लगी? हाँ हाँ मैं ही गलत हूँ, तुम तीनों तो बिल्कुल सही हो, मुझसे बातें भी छुपाती हो, मुझसे चीज़ें भी छुपाती हो, तुम सही कर रही हो और मैं गलत। मुझे तुमसे इस तरह से बातें भी नहीं करनी चाहिए। मुझे लगता है कि अब हमारी दोस्ती आगे नहीं चल सकती। जब दोस्ती में बातें और चीज़ें छुपने लगे तो वो दोस्ती दोस्ती नहीं रहती। मुझे तुमसे दोस्ती नहीं रखनी। सुरभि ऐसा कहकर गुस्से में वहां से चली जाती है। दूर खड़ी दीप्ति यह सब देख रही थी और वो बहुत ही ज़्यादा खुश हो रही थी। वो जैसा चाहती थी वैसा हो रहा था। सोनाली, नेहा और काव्या को समझ में ही नहीं आ रहा था सुरभि ऐसी बातें क्यों कर रही है और वो अपने दोस्तों से दूर दूसरे ग्रुप में जाकर बैठ जाती है। चार दिन ऐसे ही चलता रहा और पांचवें दिन सुरभि का जन्मदिन था। तीनों दोस्त अपने दोस्त को सरप्राइज देना चाहती थी और वो एक केक लेकर आती हैं। Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday my dear Surabhi, happy birthday to you. तुम तीनों मेरे लिए केक क्यों लेकर आई हो? मुझे अपने जन्मदिन का केक नहीं काटना। मेरी कोई दोस्त नहीं है, मेरा इस दुनिया में कोई नहीं है, मैं अकेली हूँ, मैं अकेली रह सकती हूँ। मुझे तुम्हारी दोस्ती की कोई ज़रूरत नहीं, चली जाओ यहाँ से, मुझे केक वेक नहीं काटना। सुरभि यार तुझे क्या हो गया है? हमने तुझसे कुछ भी नहीं छुपाया, बस हम तुझे सरप्राइज देना चाहते थे, इसलिए हम आपस में सरप्राइज प्लान कर रहे थे। यह देख, हम तीनों ने अपनी पॉकेट मनी जोड़ जोड़ कर तेरे लिए गिफ्ट खरीदा, डायमंड की रिंग। तुझे मॉल में यह रिंग पसंद आ रही थी ना, तभी हम तीनों ने सोच लिया था कि हम तुझे तेरे जन्मदिन पर डायमंड की रिंग देंगे, बस उसी की तैयारी कर रहे थे। उसके अलावा हमने तुझसे कभी कुछ नहीं छुपाया। अपने दोस्तों की यह बातें सुनकर सुरभि की आंखों में आंसू आ जाते हैं। उसने अपने दोस्तों को गलत समझा दूसरों की बातों में आकर, और वो अपनी तीनों दोस्तों से माफ़ी मांगती है और उनके गले लग जाती है। दीप्ति यह देखकर और भी ज़्यादा जल भुनकर राख हो जाती है क्योंकि उनकी दोस्ती दोबारा से हो जाती है। दीप्ति गुस्से में स्कूल के पीछे वाले ग्राउंड में जाकर बैठ जाती है। उसे बहुत ही ज़्यादा गुस्सा आ रहा था।
मैंने इन चारों की दोस्ती तोड़ने के लिए क्या कुछ नहीं किया। चार साल से कोशिश कर रही हूँ, लेकिन इनकी दोस्ती तोड़ ही नहीं पा रही। इस बार तो बिल्कुल पक्का प्लान बना लिया था, लेकिन वो भी फेल हो गया। चारों की दोस्ती टूटने का नाम ही नहीं ले रही। जब तक चारों एक साथ हैं तब तक चारों को इस स्कूल से कोई नहीं निकाल सकता। चारों का इस स्कूल में नाम होता रहेगा। मुझे किसी भी तरह इन चारों को अलग करना होगा, इन्हें अपने रास्ते से हटाना होगा। अगर मुझे इस स्कूल के अंदर फर्स्ट रैंक लेकर आनी है। अगर ये चारों एक साथ हैं तो मेरी फर्स्ट रैंक कभी नहीं आ सकती, कभी नहीं। दीप्ति बहुत ही ज़्यादा गुस्से में थी। तभी उसे ग्राउंड में एक पेड़ के नीचे एक लूडो नजर आती है जो बहुत ही ज़्यादा चमक रही थी। दीप्ति पेड़ के पास जाकर उस लूडो को उठा लेती है। तभी उस लूडो से ज़ोर ज़ोर से हंसने की आवाज़ आती है। <laughs> अब तेरी जान जाएगी, तूने भूतिया लूडो को हाथ लगाया, तेरी हिम्मत कैसे हुई इस भूतिया लूडो को हाथ लगाने की, अब तेरी जान जाएगी। तूने मुझे सोते हुए जगाया, तूने मुझे जगाया, अब तो जिंदा नहीं बचेगी। हा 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 हा, अब तो जिंदा नहीं बचेगी। हा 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 हा। स्कूल के अंदर भूतिया लूडो कहाँ से आई? देखो, मुझे नहीं पता था कि, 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 कि ये भूतिया लूडो है। यहाँ पेड़ के पास चमक रही थी तो मैंने इसे उठा लिया। इसमें मेरी क्या गलती? मुझे मत मारो, मुझे मत मारो, मुझे अभी जिंदा रहना है, जिंदगी जीनी है, अभी मेरी उम्र ही क्या है। मुझे मत मारो, मुझे छोड़ दो भूतिया लूडो, मुझे छोड़ दो। अब तो मैं तुझे नहीं छोड़ूंगी, मैं जाग चुकी हूँ। अब तुझे यह भूतिया लूडो का खेल खेलना ही होगा। अगर तूने ये भूतिया लूडो नहीं खेला तो मैं तुझे और तेरे परिवार को कच्चा चबा जाऊंगी। तुझे अपने साथ अपने दोस्तों को भी यह लूडो खिलाना होगा और जो इस लूडो में हार जाएगा वो मेरा शिकार हो जाएगा <laughs> और जो जीत जाएगा वो बच जाएगा। <laughs> अ, अ, अगर अगर मैं लूडो में जीत गई तो तो तुम मुझे कुछ नहीं कहोगी, मुझे छोड़ दोगी? <laughs> बिल्कुल, अगर तू लूडो में जीत गई तो मैं तुझे छोड़ दूंगी, तुझे नहीं खाऊंगी, लेकिन जो लूडो में हारेगा उसे अपना शिकार बना लूंगी। <laughs> लेकिन यह लूडो का खेल इस स्कूल में खेला जाएगा रात को बारह बजे। समझ में आ रहा है, इस स्कूल के अंदर भूतिया लूडो का खेल खेला जाएगा। <laughs> और जो हारेगा वो मेरा शिकार बनेगा। <laughs> दीप्ति बहुत ही ज़्यादा घबरा जाती है, लेकिन वो कहीं ना कहीं खुश भी होती है क्योंकि वो लूडो में माहिर थी, कभी नहीं हारती थी, इसलिए वो स्कूल में भूतिया लूडो खेलने के लिए तैयार हो जाती है। वो अपने दोस्तों के पास जाती है कि वो उसके साथ भूतिया लूडो खेले, लेकिन कोई भी तैयार नहीं होता। तभी वो चारों दोस्तों के पास जाती है। सुरभि, आज तो तुम्हारा जन्मदिन है, क्यों ना एक गेम हो जाए, हम स्कूल के अंदर लूडो खेलेंगे। दीप्ति, हमें तुम्हारे साथ कोई गेम नहीं खेलना, जाओ यहाँ से। और लूडो तो बिल्कुल भी नहीं, तुम बहुत बुरी हो, हम चारों को अलग करना चाहती हो, हमेशा हमारे बीच में फूट डालती हो। दीप्ति, हमें तुमसे कोई बात नहीं करनी, जाओ यहाँ से। कोई बात नहीं सुरभि, कोई बात नहीं, हम इसके साथ लूडो खेल लेते हैं, लेकिन हमारी एक शर्त है, अगर तू लूडो में हार गई तो तुझे पूरी क्लास को चीज़ वाला पिज़्ज़ा खिलाना होगा, और अगर हम हार गए तो हम खिलाएंगे, शर्त मंजूर है? <laughs> ये कोई मामूली लूडो नहीं है, यह भूतिया लूडो है और इसके अंदर हारने वाले को पिज्ज़ा खिलाना नहीं बल्कि हारने वाला चुड़ैल का शिकार होगा। तुम्हें नहीं पता, और मैं तो इस गेम में माहिर हूँ, माहिर, मुझे आज तक किसी ने नहीं हराया, इसलिए मैं तो उस चुड़ैल का शिकार नहीं बनूंगी। ठीक है ठीक है, मुझे यह शर्त मंजूर है, लेकिन मेरी भी एक शर्त है, हम यह लूडो रात को स्कूल के अंदर बारह बजे खेलेंगे। क्यों रात के बारह बजे क्यों खेलेंगे? तुझे नहीं पता रात को स्कूल के अंदर कोई नहीं होता, यहाँ शांति होती है, यहाँ पर भूत प्रेत आत्माएं होती हैं, हमें उन्हें यहाँ पर डिस्टर्ब नहीं करना। पागल है क्या, हम फ्री पीरियड में लूडो खेल लेंगे। <laughs> अरे काव्या, तो, तो बहुत ही ज्यादा डरपोक है, मैंने रात के बारह बजे का नाम क्या लिया, तेरी तो अभी से हवा टाइट हो गई। <laughs> लगता है भूतों से डरती है, तू तो बहुत ही ज्यादा डरपोक निकली। तुझे पता है मैं तो रात को हॉरर मूवी हॉरर स्टोरी अकेली देख लेती हूँ, मुझे तो डर नहीं लगता, लेकिन तुम चारों दोस्तों की कमजोरी पता चल गई, तुम रात के अंधेरे से डरती हो, भूतों से डरती हो, डरपोक डरपोक डरपोक। <laughs> हम डरपोक नहीं हैं और ना ही भूतों से डरते हैं। हमें तेरी शर्त मंजूर है, हम स्कूल के अंदर रात के बारह बजे लूडो खेलने के लिए तैयार हैं। सुरभि, तू क्या कह रही है? मेरी मम्मी बता रही थी सुनसान जगह पर भूत प्रेत होते हैं और हमारा स्कूल तो वैसे भी कब्रिस्तान के पास है। रात के बारह बजे स्कूल के अंदर अकेले आना ठीक नहीं लग रहा, मुझे तो बहुत डर लग रहा है।
सुरभि, देख दीप्ति तो पागल है, तो इसके साथ पागल क्यों हो रही है? हम रात को बारह बजे यहाँ आकर स्कूल के अंदर लूडो नहीं खेलेंगे। अगर आज हमने इसकी शर्त नहीं मानी तो ये हमें डरपोक कहेगी और हमारा पूरे स्कूल के अंदर मजाक उड़ाएगी। तो चाहती है कि ये दीप्ति अपने दोस्तों के साथ हमारा मजाक उड़ाए? काव्या और नेहा को डर लग रहा था, लेकिन सुरभि और सोनाली अपने दोस्तों को मना लेती हैं। दीप्ति मन ही मन बहुत ही ज़्यादा खुश हो रही थी। रात हो जाती है। दीप्ति और चारों दोस्त बारह बजने से पहले पहले स्कूल के अंदर आ जाते हैं। काव्या और नेहा को बहुत ही ज़्यादा डर लग रहा था। कुछ समय बाद वो एक क्लास के अंदर चले जाते हैं। दीप्ति लूडो और गोटियां सजा देती है और उसके बाद कहती है, चलो लूडो खेलना शुरू करते हैं। काव्या तुम अभी मत खेलो, पहले हम चारों खेल लेते हैं, जो हार जाएगा उसके बाद तुम हमारे साथ खेलना, ठीक है? दीप्ति, सोनाली, सुरभि और नेहा चारों लूडो खेलने लगती हैं। कुछ देर तक ऐसे ही गेम चलता रहा। दीप्ति हारने जा रही थी और ये देखकर वो बहुत ही ज्यादा घबरा जाती है। <laughs> दीप्ति तुम हारने जा रही हो, तुम्हारा पासा तो छह लेकर ही नहीं आ रहा और ना ही अभी तक तुम्हारा तोड़ हुआ है। तुम हार जाओगी और उसके बाद तुम्हें क्लास के सभी बच्चों को पिज्जा खिलाना होगा। <laughs> ये क्या हो रहा है? अगर मैं हार गई तो इस भूतिया लूडो के शिकार बन जाऊंगी और वो चुड़ैल मुझे खा जाएगी। नहीं नहीं, मैं हार नहीं सकती। पूरी क्लास को तो पिज्जा मैं खिला सकती थी, लेकिन हारने के बाद पिज्जा नहीं, चुड़ैल का शिकार होना है। मुझे जीतना ही होगा, मुझे जीतना ही होगा। देख सुरभि, मेरे छह आ गए हैं। एक दो तीन चार पाँच छह। यह लो, तुम्हारी गोटी कट गई, मुझे तोड़ हो गया, बल्ले। <laughs> दीप्ति, यह चीटिंग है। मेरी गोटी छह पर नहीं पांच पर रखी हुई थी, तुमने जानबूझकर इसे आगे बढ़ाई। दीप्ति, यह चीटिंग है, तुम चीटिंग करके नहीं जीत सकती, यह चीटिंग है, चीटिंग। वहां पर लड़ाई होनी शुरू हो जाती है। दीप्ति पूरा खेल बिगाड़ देती है और जैसे ही वो खेल बिगाड़ देती है वैसे ही वो चुड़ैल लूडो से बाहर निकलकर आ जाती है और वो दीप्ति का गला पकड़ लेती है। चुड़ैल को लूडो से बाहर निकलता हुआ देखकर चारों दोस्त बहुत ही ज्यादा डर जाती हैं, उनकी चीख निकल जाती है और वो थर-थर कांपने लगती हैं। तभी वो चुड़ैल दीप्ति से कहती है, मैंने तुझे भूतिया लूडो के रूल्स पहले ही बता दिए थे, तूने उन रूल्स को तोड़ा। मैंने कहा था कि खेल बीच में खराब नहीं होना चाहिए और तूने खेल बीच में ही खराब कर दिया। इसकी सजा तो तुझे मिलकर रहेगी। तूने भूतिया लूडो की चुड़ैल को बाहर निकाला है, अब कोई नहीं बचेगा, कोई नहीं बचेगा। इस स्कूल के अंदर अब आतंक मचेगा, खून की होली खेली जाएगी, कोई नहीं बचेगा, कोई भी नहीं।
सुरभि, मैंने पहले ही मना किया था कि रात को बारह बजे स्कूल के अंदर अकेले नहीं जाते। तुमने मेरी एक बात नहीं सुनी और देखो हम चुड़ैल के चंगुल में फंस गए। अब हम यहाँ से बाहर कैसे निकलेंगे? ये तो हमें कच्चा चबा जाएगी। दीप्ति, तुम्हें पता था कि यह लूडो भूतिया लूडो है, फिर भी तुम रात को बारह बजे हमें यहाँ पर लेकर आई। तुम्हारी वजह से हम चारों की जान चली जाएगी। तुमने हमें पहले क्यों नहीं बताया कि यह लूडो भूतिया लूडो है? मुझे माफ़ कर दो, मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई। मुझे लगा कि मैं तो लूडो में माहिर हूँ, मुझे तो कोई हरा ही नहीं सकता, इसलिए मैं यह भूतिया लूडो खेलने के लिए तैयार हो गई। और मैं तुम चारों को अपने रास्ते से भी हटाना चाहती थी। सोचा कि तुम लूडो में हार जाओगी तो भूतिया लूडो की शिकार हो जाओगी और मेरा रास्ता साफ हो जाएगा। मुझे माफ़ कर दो। <laughs> अब तुम में से कोई भी जिंदा वापस नहीं जाएगा, सबके सब मारे जाओगे। और उसके बाद ये है भूतिया लूडो दोबारा से खेली जाएगी और जो भी इस भूतिया लूडो को खेलेगा वो मेरा शिकार हो जाएगा। <laughs> चुड़ैल दीप्ति का गला छोड़ने के लिए तैयार ही नहीं थी। उसे सांस नहीं आ रहा था, उसका दम घुट रहा था। चारों दोस्तों से ये देखा नहीं जा रहा था और वो चुड़ैल से दीप्ति को बचाने के लिए सामने आ जाती हैं और वो तुरंत उसकी लूडो उठाती है और उसके टुकड़े टुकड़े कर देती है। और जैसे ही लूडो के टुकड़े टुकड़े होते हैं वैसे ही वो चुड़ैल जलकर राख हो जाती है। दीप्ति और चारों दोस्त वहां से भागकर आ जाती हैं। दीप्ति चारों से माफ़ी मांगती है, तुम चारों की वजह से आज मैं जिंदा बची हूँ, मुझे माफ़ कर दो। तुम चारों कितनी अच्छी हो। मैंने तुम्हें मारने की कोशिश की लेकिन फिर भी तुमने मुझे बचाया। मुझे माफ़ कर दो। आज के बाद मैं कभी किसी के साथ गलत नहीं करूँगी, क्योंकि मुझे समझ में आ गया है बुराई का परिणाम बुरा ही होता है। अगर तुम दूसरों की राह में कांटे बोओगे तो वो तुम्हें ही चुभेंगे, ना कि दूसरों को। मुझे माफ़ कर दो। चारों दोस्त दीप्ति को माफ़ कर देती हैं और वो दीप्ति से कहती हैं कि भूतिया लूडो की बात किसी को नहीं पता चलनी चाहिए। रात गई बात गई और दीप्ति किसी को भी भूतिया लूडो के बारे में नहीं बताती और दीप्ति भी चारों की दोस्त बन जाती है। एक बार की बात है, छावला गांव के एक स्कूल में लंच टाइम में कुछ बच्चे खेल रहे थे, कुछ बच्चे अपना टिफिन खा रहे थे। उन सभी बच्चों में एक लड़की एक जगह अकेली उदास बैठी थी। तभी उसके पास उसकी क्लासमेट आती है और उससे कहती है, माही क्या हुआ, इतनी ज़्यादा उदास क्यों है, सब ठीक तो है ना? स्कूल से सभी बच्चे पिकनिक जा रहे हैं और मैं नहीं जा पा रही क्योंकि मेरे माता-पिता के पास मुझे पिकनिक पर भेजने के लिए पैसे ही नहीं हैं। कहते हैं पिकनिक पर नहीं भेज सकते, स्कूल की फीस जमा कर रहे हैं, वही बहुत बड़ी बात है।
अच्छा, तो तू इसलिए उदास है कि स्कूल से सभी बच्चे पिकनिक पर घूमने जा रहे हैं और तू नहीं जा रही। देख माही, तेरे माता-पिता बहुत ज़्यादा गरीब हैं। सच में अगर वो तुझे पढ़ा रहे हैं तो वो उनकी बहुत बड़ी बात है, वरना तेरे जैसे माता-पिता दिहाड़ी मजदूर वो अपने बच्चों को पढ़ाते नहीं हैं, वो भी अपने साथ काम पर लगा लेते हैं। तुझे क्या पता मेरा घूमने जाने का कितना मन करता है। हाँ, तू तो हमेशा घूमती रहती है ना, तुझे क्या पता कि मेरा कितना मन करता है घूमने जाने के लिए। अच्छा चल, अब लंच टाइम ख़त्म हो गया है, क्लास में चलते हैं। सोनाली मैम आने वाली हैं, उनका तो पता ही होगा कि कितनी ज़्यादा स्ट्रिक्ट हैं। माही और सुरभि लंच ख़त्म हो जाने के बाद अपनी क्लास में आ जाती हैं। सोनाली मैम आती हैं और सभी बच्चों को पढ़ाती हैं और उसके बाद सभी बच्चों से कहती हैं, देखो बच्चों, याद रखना जब पिकनिक से वापस आ जाओगे तो तुम्हारा एक टेस्ट है, सिलेबस कंप्लीट हो चुका है और मैं कहीं से भी टेस्ट ले सकती हूँ। माही, यह रजिस्टर लो और प्रिंसिपल मैम से सिग्नेचर करवा के लेकर आओ। माही टीचर से रजिस्टर लेती है और प्रिंसिपल मैम के पास सिग्नेचर करवाने जा रही थी, तभी उसकी नज़र एक बूढ़ी औरत पर जाती है जो ग्राउंड में झाड़ू लगा रही थी। अम्मा जी, आज से पहले तो मैंने आपको इस स्कूल में नहीं देखा, आप कौन हैं? अरे बिटिया, मैं इस स्कूल में साफ सफाई का काम करने आई हूँ। अम्मा जी, यह लूडो आपकी है क्या? आप लूडो खेलती हैं क्या? हाँ बिटिया, मैं ये लूडो खेलती हूँ और तुम्हें पता है यह लूडो मुझे पैसे कमा कर देती है। अम्मा जी, मैं कुछ समझी नहीं, यह लूडो आपको पैसे कमा कर कैसे देती है? पहले स्कूल में भी मैं साफ सफाई का काम करने के साथ साथ रात को स्कूल में अपनी सहेलियों के साथ लूडो खेलती थी और अब इस स्कूल में भी अपनी सहेलियों के साथ लूडो खेलूंगी। तुम्हें पता है, एक गोटी कटने के पाँच सौ रुपये मिलते हैं। अम्मा जी, क्या ये लूडो मैं भी आपके साथ खेल सकती हूँ? क्योंकि मुझे भी पैसे कमाने हैं। ठीक है बिटिया, तुम खेल सकती हो, लेकिन मुझे अपनी सभी सहेलियों को मना करना होगा। तुम्हें अपने साथ मेरी सहेलियों की जगह बच्चों को लेकर आना होगा जो तुम्हारे साथ इस लूडो को खेल सके। और हाँ बिटिया, ये खेल मैं रात को ही खेलती हूँ। अगर तुम रात को बच्चों को लेकर आ सकती हो तो ये लूडो भी खेल सकती हो और तुम सोच भी नहीं सकती कि इस लूडो से कितने पैसे कमा सकती हो। मैं रात को इस स्कूल के अंदर बच्चों को लेकर आ जाऊंगी, इस बार तो मैं पिकनिक पर जाकर ही रहूँगी। मुझे याद है बचपन में जब मैं लूडो खेलती थी तो कोई मुझे हरा नहीं पाता था। मुझे लूडो में कोई नहीं हरा सकता। मैं ही जीतूंगी और पैसे भी कमाऊंगी और पिकनिक पर भी जाऊंगी। अरे माही, तुझे प्रिंसिपल मैम के पास भेजा था रजिस्टर पर सिग्नेचर करवाने के लिए, और तू यहाँ ग्राउंड में अकेली खड़ी होकर किससे बात कर रही है और इतना खुश क्यों है? अरे अम्मा जी अचानक कहाँ गायब हो गई? शायद कहीं और चली गई होंगी। सुरभि, सिग्नेचर हो गए हैं, मैं बस क्लास में ही जा रही थी। सुरभि और माही दोनों क्लास में आ जाती हैं। कुछ समय बाद खाली पीरियड था, तभी माही बच्चों को इकट्ठा कर कर कहती है, मेरे साथ लूडो कौन-कौन खेलेगा? माही, तुझे क्या हो गया है? तू कैसी बहकी बहकी बातें कर रही है? थोड़ी देर पहले ग्राउंड में अकेली खड़ी बातें कर रही थी, मुस्कुरा रही थी और अब लूडो खेलने की बात कर रही है। सुरभि, मैं जानती हूँ कि तू लूडो खेलने के लिए क्यों मना कर रही है, क्योंकि तू तो हमेशा लूडो में हार जाती है ना, इसलिए। ऐसी भी बात नहीं है, मैं हमेशा नहीं हारती, जीत भी जाती हूँ। अगर तू मुझे चैलेंज करेगी तो मैं तुझे जीत कर भी दिखा दूंगी। तो ठीक है, हम एक टीम बनाते हैं। सुरभि की टीम में सात बच्चे और मेरी टीम में सात बच्चे, हम टोटल सोलह बच्चे हो जाएंगे और ठीक आठ बजे स्कूल में ही मिलेंगे और देखते हैं किसकी टीम जीतती है। और हाँ, अपने घर पर मत बताना कि हम स्कूल में लूडो खेलेंगे, जीत के बाद ही जश्न मनाएंगे। और अभी खेल शुरू भी नहीं होता, दो टीम बन जाती है, एक सुरभि की और एक माही की, और सभी बच्चे भी बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड थे। रात हो जाने के बाद स्कूल में लूडो खेलने वाले सभी बच्चे अपने घर पर झूठ बोलकर स्कूल में आ जाते हैं। वैसे माही, तूने लूडो खेलने के लिए हमें स्कूल में क्यों बुलाया? हम घर पर भी तो खेल सकते थे। माही, सुरभि, मुझे अभी ऐसा लगा जैसे यहाँ से कोई गया हो, मैंने किसी का साया देखा। कौन है? छोड़ो मुझे, कौन है? छोड़ो मुझे, मैं कहती हूँ मेरा हाथ छोड़ो, मुझे दर्द हो रहा है। कौन है यहाँ? छोड़ो मुझे। माही, सुरभि, तुम दोनों ने हमें स्कूल में लूडो खेलने के बहाने क्यों बुलाया? तुम दोनों चाहती क्या हो? देखो, अगर तुम दोनों हमें डराना चाहती हो तो हमें बहुत डर लग रहा है, ऐसा मत करो। मुझे स्कूल में लूडो वूडो नहीं खेलना, मुझे तुम्हारे खेल का हिस्सा नहीं बनना, मैं तो जा रही हूँ अपने घर। डरो नहीं, डरो नहीं, मैं जानती हूँ इस स्कूल में कौन है। अरे एक बूढ़ी औरत है जिसके साथ हम इस स्कूल में लूडो खेलेंगे। <laughs> <laughs> माही, क्या तुमने मुझे याद किया? <laughs> देखो, तुमने मुझे याद किया और मैं आ गई अपनी भूतिया लूडो लेकर। <laughs> मुझे नहीं पता था कि तुम अपने साथ इतने सारे बच्चों को लेकर आ जाओगी। अरे वाह, तुम तो बहुत लालची हो। <laughs> माही, माही, ये कौन है? कौन है माही ये? इस चुड़ैल को तो जानती है क्या? सुरभि, ये एक चुड़ैल है जो बहुत ही ज़्यादा खतरनाक है। मैं इसे कैसे जान सकती हूँ? कौन हो तुम और हमसे क्या चाहती हो? इस स्कूल में तो एक बूढ़ी अम्मा रहती हैं जो इस स्कूल में साफ सफाई का काम करती हैं। हम उनके साथ लूडो खेलने आए हैं, वो कहाँ हैं? माही के इतना कहते ही वो चुड़ैल उस बूढ़ी औरत का रूप ले लेती है और दोबारा से चुड़ैल के रूप में आ जाती है। यह देखकर सभी बच्चे हक्के पक्के रह जाते हैं। वो थर-थर कांप रहे थे, उन्हें पसीना आ रहा था, उन्हें बहुत ही ज़्यादा डर लग रहा था। लेकिन <laughs> कोई यहाँ से नहीं भाग सकता। अगर अपनी जान बचानी है तो तुम्हें इस स्कूल में भूतिया लूडो खेलनी होगी और जो जीतेगा वो आराम से सुकून से अपने घर जा सकता है और जो हारेगा <laughs> वो मेरा शिकार होगा। <laughs> चुड़ैल जी, हमें नहीं खेलना आपका भूतिया लूडो, हमें घर जाना है अपने मम्मी पापा के पास, हमें घर जाना है, हमें घर जाना है, हमें नहीं खेलना आपका भूतिया लूडो। चुड़ैल जी, हमें माफ़ कर दो, हमें हमारे घर जाने दो, हमें आपका भूतिया लूडो नहीं खेलना। सभी बच्चे जोर जोर से रो रहे थे। चुड़ैल को बहुत ही ज़्यादा गुस्सा आ जाता है और वो दो बच्चों को हवा में लटका देती है। मुझे ज़्यादा गुस्सा दिलाने की ज़रूरत नहीं है, तुम सिर्फ भूतिया लूडो खेल कर ही अपनी जान बचा सकते हो। अगर ज़्यादा बकबक की तो मैं तुम्हें अभी कच्चा चबा जाऊंगी। दिख रहा है इन्हें कैसे हवा में लटका रखा है, सबको लटका दूंगी और कच्चा चबा जाऊंगी। मुझसे कितना बड़ा पाप हो गया, पैसों के लालच में आकर इस चुड़ैल के चंगुल में फंस गई और मेरी वजह से ये सभी बच्चे भी, अगर इन्हें कुछ हो गया तो इनकी मौत का जिम्मेदार कोई और नहीं, सिर्फ और सिर्फ मैं होंगी और कोई नहीं। माही अपने आप को ब्लेम कर रही थी, ना वो पैसों का लालच करती और ना ही इस स्कूल में वो इस चुड़ैल के चंगुल में फंसती। चुड़ैल सभी बच्चों को खेल समझाती है।
<laughs> अब शांत होकर मेरी बात सुनो। ये रही मेरी भूतिया लूडो, दिख रही है कितनी बड़ी है, सिर्फ पासा होगा। गोटियां तुम सभी स्टूडेंट्स बनोगे। <laughs> और जो भी गोटी कटेगी वो स्टूडेंट्स मेरा शिकार हो जाएगा। <laughs> और जो जीतेगा वो आसानी से अपने घर जा सकता है। खेल शुरू किया जाए। सभी बच्चे थर-थर कांप रहे थे। चुड़ैल अपनी भूतिया टोपी दे देती है। अलग-अलग कलर की चार बच्चे ग्रीन कलर की टोपियां पहनते हैं, चार बच्चे रेड कलर की टोपियां पहनते हैं और चार बच्चे येलो कलर की टोपी पहनते हैं और चार बच्चे ब्लू कलर की टोपी पहनते हैं और वो अपनी अपनी जगह पर खड़े हो जाते हैं। माही ग्रीन कलर की टोपी पहनकर खड़ी थी और पहले पासा उसे ही फेंकना था। माही पासा फेंक देती है और छह आ जाते हैं और इसी तरह एक एक कर कर सभी बच्चे पासा फेंकते हैं और जिसके जो नंबर आते हैं उस हिसाब से वो अपनी जगह पर खड़ा हो जाता है। माही, ये तूने हमें कहाँ लाकर खड़ा कर दिया? देख, तेरी वजह से हमें भूतिया लूडो खेलना पड़ रहा है। अगर संजना के पाँच आ गए तो मेरी गोटी कट जाएगी, यानी कि मैं इस चुड़ैल का शिकार हो जाऊंगी और इसी तरह एक एक बच्चा मरता रहेगा। सुरभि, मुझे माफ कर दो, मुझे नहीं पता था, मैं तो बस स्कूल में लूडो खेलने के लिए आई थी। संजना, पासा थोड़ा संभल कर डालना, सुरभि मरनी नहीं चाहिए। यहाँ कोई किसी को नहीं बचा रहा, सबको अपनी जान प्यारी है। और ऐसा कहकर जैसे ही संजना पासा फेंकती है वैसे ही पांच आ जाते हैं और पांच को देखकर चुड़ैल जोर जोर से हंसने लगती है। <laughs> एक गोटी कट गई, <laughs> यानी कि एक शिकार हो गया। सुरभि अचानक से गायब हो जाती है और उसके बाद खेल दोबारा से शुरू किया जाता है और इसी तरह एक एक कर कर गोटियां कट रही थी और वो गायब हो रहे थे। निहारिका, तुम्हें दो लेकर आने हैं, अगर तुम दो नहीं लेकर आई तो मैं मर जाऊंगी। हाँ माही, मैं पूरी कोशिश करूंगी, दो आ जाएं। निहारिका पासा फेंकती है तो दो आ जाते हैं और माही बच जाती है और ब्लू गोटी कट जाती है और वो भी सभी बच्चों की तरह गायब हो जाती है। अब उस भूतिया लूडो पर सिर्फ तीन गोटियां बचती हैं, दो ग्रीन और एक येलो। <laughs> सब मेरे शिकार हो जाएंगे और सभी बच्चे मेरे ठिकाने पर पहुंच चुके हैं। जल्दी से खेल खत्म करो, मुझसे सब्र नहीं हो रहा। <laughs> सिर्फ येलो एक गोटी बच रही है, यानी कि प्रीति। अगर प्रीति भी मर गई तो हम दोनों जीत जाएंगे और हम दोनों जिंदा वापस अपने घर जा सकते हैं।
माही क्या सोच रही है? पासा फेंक, देख हमें प्रीति को मारना होगा। अगर प्रीति मर गई तो हम दोनों जिंदा वापस जा सकते हैं। चलो सोलह बच्चों में से हम दोनों तो बच जाएंगे। नहीं निहारिका, मैं इस तरह से सब बच्चों को छोड़कर नहीं जा सकती। माही तो पागल हो गई है क्या? अपनी जान बचा, उनके बारे में क्यों सोच रही है? और वैसे भी वो बच्चे कहाँ हैं, तुझे नजर आ रहे हैं? हम उन बच्चों को नहीं बचा सकते, हमें अपनी जान बचाकर यहाँ से वापस जाना चाहिए, इसी में समझदारी है। निहारिका, मुझे तुम्हारे साथ की ज़रूरत है। मैंने चुड़ैल को उसके साथियों से बात करते हुए सुना, वो इस स्कूल में कई सालों से रह रही है। मुझे लगता है इसी स्कूल में इस चुड़ैल को मारने का रास्ता मिलेगा। ये सब तो मैंने भी सुना है, लेकिन हम इसका सामना कैसे कर सकते हैं? देख तो कितनी ज़्यादा खतरनाक है। जल्दी से पासा फेंक, मुझे घर जाना है। निहारिका, हम कर सकते हैं, अगर तू मेरा साथ देगी तो हम कर सकते हैं, चुड़ैल से भी लड़ सकते हैं। मुझे पूरा भरोसा है हम चुड़ैल को मात दे सकते हैं। ठीक है माही, अगर तुम ऐसा चाहती हो तो मैं तुम्हारा साथ देने के लिए तैयार हूँ। देखो चुड़ैल अपने साथियों से बात कर रही है, अभी मौका है, हम यहाँ से भाग सकते हैं। अरे नहीं नहीं, याद आया, स्कूल के दरवाजे पर तो दो चुड़ैल हैं, हम बाहर तो निकल ही नहीं सकते। मैं जानती हूँ सब जगह पहरा है, हम इस स्कूल से बाहर नहीं जाएंगे, हम इस स्कूल में ही छुपेंगे, इस चुड़ैल से लड़ने का रास्ता निकालेंगे। फिलहाल हमें इस भूतिया लूडो से उतरकर यहाँ से कहीं और भागना होगा। माही और निहारिका दोनों को बहुत ही ज़्यादा डर लग रहा था। प्रीति उनसे दूर थी, इसलिए वो उससे बात नहीं कर पाती, वरना वो उसे भी अपनी टीम में शामिल कर लेती। माही और निहारिका चुड़ैल की आंख में धूल झोंककर भूतिया लूडो से भागना चाहती थी कि तभी चुड़ैल कहती है, <laughs> अभी पासा मत फेंकना क्योंकि खेल रोकना पड़ेगा। कुछ समय के लिए खेल रुकेगा क्योंकि हमें कुछ समय के लिए जाना होगा। और तुम तीनों ये मत सोचना कि हमारे जाने के बाद तुम इस भूतिया लूडो के चंगुल से निकल जाओगी। <laughs> तुम कहीं नहीं जा सकती, कहीं नहीं। <laughs> और ऐसा कहकर वो सभी चुड़ैल वहाँ से चली जाती हैं। माही, निहारिका और प्रीति चुड़ैल के जाने के बाद बात करने लगती हैं कि तभी उन्हें सुरभि की आवाज़ आती है। माही, माही, हमें बचा लो, हम यहाँ हैं, तुम्हें इस क्लासरूम से कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। तुम हमारे बहुत करीब हो, तुम हमें बचा सकती हो। अगर एक बार तुम यहाँ से गई तो तुम हमें यहाँ से कभी नहीं बचा सकती, कभी नहीं। कृपया करके हमें बचा लो। माही, तुम हमें सुन रही हो ना? हम यहाँ हैं, यहाँ।
ये तो सुरभि की आवाज़ है, ये तो सुरभि की आवाज़ है। सुरभि और वो सभी स्टूडेंट्स यहीं कहीं हैं। चुड़ैल के आने से पहले पहले हमें सबको ढूंढना होगा। इस कहानी के नेक्स्ट पार्ट के लिए लाइक करें और कमेंट करें। माही और निहारिका चुड़ैल के आने से पहले पहले सुरभि और उन सभी स्टूडेंट्स को ढूंढने लग जाती हैं, कोना कोना ढूंढ लेती हैं, लेकिन उन्हें सुरभि और वो सभी स्टूडेंट्स नहीं मिलते जो भूतिया लूडो के ऊपर से गायब हुए थे, लेकिन उनकी आवाज़ लगातार आ रही थी। सुरभि, सुरभि, हमें कोई इशारा तो दो, तुम कहाँ हो? सुरभि, सुरभि। <laughs> मैं तुम्हें कैसे इशारा दूं? मुझे तो कुछ भी समझ में नहीं आ रहा। यहाँ पर अंधेरा ही अंधेरा है और कुछ नहीं, और यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा डरावनी डरावनी आवाज़ें भी आ रही हैं और बदबू भी बहुत ही ज़्यादा है। माही, माही, हमें बचा लो, हमें बचा लो। सुरभि, चिंता मत करो, हम तुम्हें बचा लेंगे। तभी माही की नज़र उस चुड़ैल की भूतिया लूडो के ऊपर जाती है। माही तुरंत भूतिया लूडो के पास आती है और उसे वहां से हटाने की कोशिश करती है, लेकिन भूतिया लूडो बहुत ही ज़्यादा बड़ी थी और बहुत ही ज़्यादा भारी थी। माही और निहारिका उसे हिला भी नहीं पा रही थी। वो बहुत ही ज़्यादा कोशिश करती हैं। माही, चुड़ैल के हंसने की आवाज़ आ रही है, इसका मतलब वो आ रही है। अब क्या होगा? प्रीति, तुम भी हमारी मदद कर सकती हो, प्लीज़ यहाँ पर आओ और हमारी मदद करो इस भूतिया लूडो को हटाने में। मुझे पूरा भरोसा है वो सभी स्टूडेंट्स इस भूतिया लूडो के नीचे ही हैं। चुड़ैल के आने से पहले पहले हमें इस भूतिया लूडो को हटाना होगा। माही, निहारिका और प्रीति तीनों ही उस भूतिया लूडो को हटाने की कोशिश करती हैं, लेकिन वो अपनी जगह से एक इंच भी नहीं हटती। तीनों बहुत ही ज़्यादा परेशान हो जाती हैं। एक मिनट, याद आया, ये भूतिया लूडो इस वजह से नहीं हिल रही क्योंकि ये भूतिया लूडो चुड़ैल के मंत्र से हटेगी। निहारिका, याद करो, जब हम भूतिया लूडो खेल रहे थे तो वो चुड़ैल क्या मंत्र बड़बड़ा रही थी? हाँ, कोई मंत्र तो पढ़ रही थी, लेकिन याद नहीं आ रहा। मुझे पता है वो चुड़ैल क्या मंत्र बड़बड़ा रही थी। प्रीति निहारिका और माही को बता देती है कि चुड़ैल क्या मंत्र पढ़ रही थी और उसके बाद माही उस मंत्र को पढ़ती है तो भूतिया लूडो अपनी जगह से हट जाती है। यह देखकर तीनों बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाती हैं। माही झांक कर देखती है तो अंधेरा ही अंधेरा था। माही बहुत ही सावधानी से नीचे जाती है। <laughs> माही, तुम हमें बचाने आ गई।
उस दुष्ट चुड़ैल ने इंसानों का शिकार कर कर यहाँ पर उनकी हड्डियाँ सड़ने के लिए छोड़ दी। हड्डियों में से ही इतनी ज़्यादा बदबू आ रही है। चुड़ैल को तो यहाँ आकर किसी को मारने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी, बदबू से ही मर जाएंगे। सुरभि और तुम सभी मेरी बात ध्यान से सुनो। निहारिका, प्रीति और मैं, हम तीनों भूतिया लूडो के ऊपर ही रहेंगे, क्योंकि चुड़ैल को हमारे ऊपर शक नहीं होना चाहिए। और तुम स्कूल से निकलने के बाद सीधा प्रिंसिपल मैम के पास जाना और उन्हें यहाँ पर जो कुछ हुआ वो सब बताना। माही, मुझे लगता है कि तुम तीनों को भी हमारे साथ चलना चाहिए। हम नहीं जा सकते, वो चुड़ैल बहुत ही ज़्यादा खतरनाक है, बहुत ही ज़्यादा खतरनाक। हम उसे बातों में उलझा के रखेंगे, हम भूतिया लूडो खेलते रहेंगे जब तक मदद नहीं आ जाती, और उसे ऐसा लगेगा जैसे तुम यहाँ पर हो, लेकिन तुम यहाँ पर नहीं होंगी, तुम स्कूल से बाहर निकल चुकी होंगी। ठीक है, अब जल्दी चलो। माही रास्ता ढूंढ लेती है कि स्कूल से बाहर कैसे निकाला जा सकता है और माही बड़ी ही सावधानी से उन सभी स्टूडेंट्स को स्कूल से बाहर निकाल देती है और दोबारा से प्रीति और निहारिका के पास आ जाती है और कुछ समय बाद वो चुड़ैल भी आ जाती है। <laughs> खेल शुरू किया जाए। किसे पासा फेंकना था? प्रीति, चलो पासा फेंको, खेल शुरू करो। देखती हूँ अब कौन सी गोटी कटेगी <laughs> और अब कौन मेरा शिकार होने वाला है। जल्दी से पासा फेंको। <laughs> दुष्ट चुड़ैल, तूने हमारा इतना समय बर्बाद क्यों किया? तू कहाँ गई थी? <laughs> भूतिया लूडो जैसे पहले खेला जा रहा था अब वैसे नहीं खेला जाएगा। मैंने कहा था जो जीतेगा वो अपने घर वापस जा सकता है, लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। <laughs> जो जीतेगा वो मेरे लिए शिकार करेगा। <laughs> सभी स्टूडेंट्स मेरी खास जगह पर मेरा इंतजार कर रहे हैं। जो जीतेगा वहां जाकर उन सबकी बलि चढ़ाएगा मेरे लिए। <laughs> दुष्ट चुड़ैल, ये तो क्या कह रही है? हम तेरे लिए शिकार नहीं करेंगे। देख, हमें घर वापस जाने दे। तो अपनी जबान से नहीं पलट सकती। तूने कहा था जो जीतेगा वो अपने घर वापस जाएगा, खेल में कोई परिवर्तन नहीं होगा। जैसे खेल चल रहा था वैसे ही चलता रहेगा। <laughs> ये मेरा खेल है और मैं इसके अंदर कभी भी कोई भी परिवर्तन कर सकती हूँ। तुम होती कौन हो मुझे रोकने वाली? जितना कहा उतना करो, जल्दी से खेल शुरू करो और जो जीतेगा वो मेरे लिए शिकार करेगा। <laughs> माही, सुरभि और वो सभी स्टूडेंट्स स्कूल से बाहर निकल चुके हैं ना, वो हमें इस दुष्ट चुड़ैल से बचा लेंगे ना? हाँ, मैंने सुरभि से कह दिया है कि वो सीधा प्रिंसिपल मैम के पास जाए, जल्दी ही हमारे पास मदद आ जाएगी। हम इस दुष्ट चुड़ैल का सर्वनाश ज़रूर करेंगे, इस भूतिया लूडो का खेल भी खत्म करेंगे। प्रीति, मेरी बात ध्यान से सुनो, पासा ऐसे फेंकना कि कोई गोटी कटे ना, ध्यान से, बहुत सावधानी से। हमें इस चुड़ैल को कुछ समय के लिए उलझाना है। माही, प्रीति और निहारिका तीनों पासा ऐसे फेंक रही थी कि कोई गोटी कट ही नहीं रही थी। वो बहुत सावधानी से पासा फेंक रही थी और इस समय उनकी किस्मत उनका साथ दे रही थी। चुड़ैल ये सब देखकर गुस्से से तिल मिला जाती है और वो अपना गुस्सा निकालने के लिए अपने ही साथियों को मारना शुरू कर देती है। यह देखकर माही चौंक जाती है। जितना ज़्यादा समय हो रहा है इस चुड़ैल को उतना ही ज़्यादा गुस्सा आ रहा है। मुझे लगता है इस चुड़ैल के पास समय बहुत कम है। ये हमें यहाँ नहीं मार सकती। अगर इसे हमें मारना होता तो ये अब तक हमें कच्चा चबा जाती। ये हमें यहाँ पर नहीं मार सकती। हम्म, समझ में आ गया। ये हमारा शिकार उसी जगह पर करेगी जहाँ पर इसने सुरभि और सभी बच्चों को भेजा था। चुड़ैल को बहुत ही ज़्यादा गुस्सा आ रहा था। वहीं दूसरी तरफ सुरभि और वो सभी स्टूडेंट्स सीधा प्रिंसिपल मैम के घर जाते हैं और उनका दरवाज़ा खटखटाते हैं। आधी रात को कौन आया है? अरे सुरभि, इस समय मेरे घर पर क्या कर रही हो? क्या हुआ? सब ठीक तो है ना? और सिर्फ तुम अकेली नहीं आई हो, तुम्हारे साथ इतने सारे और भी बच्चे कहाँ से आ रहे हो? टाइम देखा है, रात के तीन बज रहे हैं और तुम इस समय मेरे घर पर? प्रिंसिपल मैम, माही, प्रीति और निहारिका, उनकी जान खतरे में है, उन्हें बचा लीजिए, उन्हें बचा लीजिए, उनकी जान खतरे में है। सुरभि, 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 शांत हो जाओ। कौन किसे मार देगा, किसे बचाना है? माही, प्रीति और निहारिका, ये तो मेरे ही स्कूल के बच्चे हैं, वो कहाँ हैं और उन्हें कौन मार रहा है? मुझे आराम से सब बताओ, क्या हुआ? प्रिंसिपल मैम, कुछ दिन पहले हमारे स्कूल में साफ सफाई का काम करने जो वो बूढ़ी औरत आई थी, वो बूढ़ी औरत नहीं है, वो एक बहुत ही ज़्यादा खतरनाक चुड़ैल है और वो अपने साथ भूतिया लूडो रखती हैं और बच्चों को पैसों का लालच देकर भूतिया लूडो खिलाती हैं और उसके बाद उन्हें अपना शिकार बनाती हैं। माही भी उस चुड़ैल की बातों में आ गई और हम सब उस भूतिया लूडो के जाल में फंस गए। माही ने किसी तरह हमारी जान बचाकर हमें स्कूल से बाहर निकाल दिया, लेकिन अब उसकी जान खतरे में है। निहारिका और प्रीति की जान भी खतरे में है।
तुम अभी बहुत छोटी हो, तुमने पी तो नहीं रखी? ऐसी बहकी बहकी बातें तो पीकर ही की जाती है। ये तुम क्या बकवास करे जा रही हो कि वो बूढ़ी औरत सीधी सादी अम्मा उन्हें चुड़ैल बता रही हो और वो अपने साथ भूतिया लूडो रखती हैं, भूतिया खेल खिलाती हैं, मारती हैं। देखो, अगर तुम्हें प्रैंक करना है तो किसी और के साथ करो, अपने प्रिंसिपल के साथ मत करो। तुम जानते भी हो मैं स्कूल के प्रिंसिपल हूँ और तुम सब मिलकर मेरे साथ प्रैंक करना चाहते हो। No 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 principal ma'am, आप गलत समझ रही हैं। ना हमने पी रखी है और ना ही हम आपके साथ प्रैंक कर रहे हैं, हम सच कह रहे हैं। माही, प्रीति और निहारिका तीनों चुड़ैल के चंगुल में हैं। वो भूतिया लूडो खेल रही हैं, जो जीतेगा वो जिंदा वापस आ जाएगा। लेकिन मुझे नहीं लगता कि वो चुड़ैल एक भी स्टूडेंट को जिंदा वापस आने देगी। उन तीनों की जान खतरे में है। प्लीज़ उन्हें बचा लीजिए, हमारी बात पर विश्वास कीजिए। मैम, आपका विश्वास नहीं आ रहा ना? यह देखिए चुड़ैल के नाखूनों के निशान, उसने हमें किस तरह से जख्मी किया है। आपको पता है इस स्कूल के बेसमेंट में बहुत सारे कंकाल हैं जिसे उसने अपना शिकार बनाया है। वो इस स्कूल में बहुत समय से आती जाती रही है, वो पहली बार नहीं आई है। प्रिंसिपल मैम देखिए, ये निशान उस चुड़ैल के नाखूनों के हैं। सुरभि के पैर पर बहुत ही ज़्यादा गहरा घाव था। यह देखकर प्रिंसिपल मैम चौंक जाती हैं और अब उन्हें उन सभी बच्चों की बात पर विश्वास होने लगता है और वो उनकी मदद करने के लिए तैयार हो जाती हैं। प्रिंसिपल मैम एक तांत्रिक को जानती थी, वो तुरंत उन्हें बुलाने के लिए फ़ोन करती हैं, लेकिन इस समय वो कहीं और बिजी थे। लेकिन चुड़ैल को मारने की विधि बता देते हैं और उसके बाद प्रिंसिपल मैम उन सभी टीचर्स को फ़ोन करती हैं जो स्कूल में पढ़ाया करती थी और कुछ समय बाद वो भी आ जाती हैं और सभी इकट्ठा होकर प्रीति, निहारिका और माही को बचाने के लिए स्कूल में आ जाते हैं। कहाँ है वो दुष्ट चुड़ैल और कहाँ खेल रही है वो भूतिया लूडो? सुरभि प्रिंसिपल मैम और उन सभी टीचर्स को उस जगह पर ले जाती है जहां पर वो चुड़ैल उन तीनों के साथ भूतिया लूडो खेल रही थी और वहां जाकर प्रिंसिपल मैम जो देखती हैं यह देखकर उनके होश उड़ जाते हैं, क्योंकि चारों तरफ आग लगी हुई थी और उस दुष्ट चुड़ैल ने माही, प्रीति और निहारिका को हवा में लटका रखा था। चुड़ैल, तुझे क्या लगता है तू हमें मार सकती है? नहीं, तू हमें नहीं मार सकती, क्योंकि मुझे तेरी कमजोरी पता चल चुकी है। तू तू हमें यहाँ नहीं मार सकती। मार नहीं सकती तो क्या हुआ, तुझे जख्मी तो कर ही सकती हूँ और तुझे ऐसा जख्म दूंगी कि पूरी दुनिया में उसका इलाज नहीं होगा। तूने उन सभी बच्चों को भगाकर अच्छा नहीं किया, तूने मेरा खेल बिगाड़कर अच्छा नहीं किया।
दुष्ट चुड़ैल, अभी तो सिर्फ तेरा खेल ही बिगड़ा है। कुछ ही समय में तेरा और तेरे सभी साथियों का सर्वनाश होगा। और तूने भूतिया लूडो की मदद से बहुत मासूम बच्चों को बेवकूफ़ बनाया, उनकी मासूमियत के साथ खेला, उन सभी को पैसों का लालच देकर उनका शिकार किया। तुझे उसकी सज़ा तो मिलकर ही रहेगी। हम सब तेरा सर्वनाश कर कर रहेंगे। <laughs> मेरे हाथों से बचेगी तब मुझे मात देगी ना। तुझे मैं ऐसा जख्म दूंगी, ऐसा जख्म कि वो नासुर बन जाएगा, तू तड़प तड़प के मरेगी। <laughs> तांत्रिक बाबा ने बताया है चुड़ैल आग से मरती हैं और पानी से मरती हैं, लेकिन यहाँ चारों तरफ आग लगी हुई है। ये चुड़ैल आग से नहीं मरने वाली, ये पानी से मरेंगी। हमें तुरंत इनके ऊपर पानी फेंकना होगा, तभी इन तीनों को बचा सकते हैं। ये तो बहुत ही ज़्यादा खतरनाक चुड़ैल हैं, बहुत ही ज़्यादा खतरनाक चुड़ैल। उसके बाद प्रिंसिपल मैम और सभी टीचर्स पानी का बंदोबस्त करती हैं और चुड़ैलों के ऊपर फेंक देती हैं, लेकिन पानी से भी कोई असर नहीं होता। यह देखकर प्रिंसिपल मैम चौंक जाती हैं और चुड़ैल प्रिंसिपल मैम, टीचर्स और इतने सारे बच्चों को देखकर बहुत ही ज़्यादा खुश होती है। <laughs> मेरा गुस्सा शांत हो गया, इतने सारे लोग एक साथ, <laughs> मजा ही आ गया। अब मुझे कोई नहीं रोक सकता, कोई भी नहीं, मुझे शक्तिशाली होने से कोई नहीं रोक सकता। <laughs> प्रिंसिपल मैम, ये आपने क्या किया? तुम सब तो उल्टा दोबारा से चुड़ैल के जाल में फंस गए, अब यहाँ से कैसे निकलेंगे? प्रिंसिपल मैम, आप पूरी तैयारी के साथ क्यों नहीं आई थी? आपको पूरी तैयारी के साथ आना चाहिए था। माही बेटा, तांत्रिक बाबा ने यही बताया था, मुझे क्या पता था कि ये चुड़ैल इतनी ज़्यादा खतरनाक है कि आग और पानी से नहीं मरेंगी। पता नहीं अब आगे क्या होगा। सभी को रस्सियों से बांध दिया जाता है। माही अब और भी ज्यादा परेशान हो जाती है। वो चुड़ैल को मात देना चाहती थी, लेकिन इस समय वो खुद चुड़ैल के जाल में बुरी तरह से फंस चुकी थी। उसके सामने प्रिंसिपल मैम, टीचर्स और इतने सारे बच्चे थे जिन्हें उसे बचाना था। ये सब कुछ मेरे लालच की वजह से हुआ है। मैं किसी को नहीं मरने दूंगी, किसी को भी नहीं। अगर चुड़ैल का सर्वनाश करने में मेरी जान जाती है तो चली जाए, लेकिन मैं किसी को कुछ नहीं होने दूंगी, किसी को भी कुछ नहीं होने दूंगी। और उसके बाद माही की नज़र भूतिया लूडो के ऊपर जाती है, जिसका एक कोना जल रहा था। यह देखकर माही के दिमाग की बत्ती जल जाती है, क्योंकि भूतिया लूडो के ऊपर पानी की छींटें गई थी और पानी की छींटों की वजह से भूतिया लूडो का वो कोना जल रहा था। ओह, समझ गई, भूतिया लूडो के अंदर इन सभी चुड़ैलों की जान है। अगर ये भूतिया लूडो नष्ट हो गई तो ये सब चुड़ैल नष्ट हो जाएंगी, क्योंकि पानी की छींटें भूतिया लूडो पर गिरी थी और अब वो जल रही है।
जब प्रिंसिपल मैम ने चुड़ैलों के ऊपर पानी फेंका तो इनके ऊपर कोई असर नहीं हुआ। तांत्रिक बाबा ने सही कहा था, पानी काम करेगा। हाँ, पानी काम करेगा। और उसके बाद माही को पानी की एक बोतल नजर आती है और वो चुड़ैल के जाल से निकलकर उस पानी की बोतल को उठा लेती है और भूतिया लूडो के ऊपर फेंक देती है। और जैसे ही पानी भूतिया लूडो के ऊपर गिरता है वैसे ही वो जलना शुरू हो जाती है। जैसे जैसे भूतिया लूडो जल रही थी वैसे वैसे वहाँ पर जितनी भी चुड़ैल थी वो सब जलना शुरू हो जाती हैं। और जब पूरी भूतिया लूडो जलकर राख हो जाती है तो वहाँ पर जितनी भी चुड़ैल थी, चुड़ैलों की सरदार थी, वो सब जलकर राख हो जाती हैं। यह सब देखकर प्रिंसिपल मैम बहुत खुश होती हैं। माही, तुम बहुत ही ज़्यादा इंटेलिजेंट हो। अगर तुम आज सूझबूझ से काम नहीं करती तो वो चुड़ैल हम सबको मार देती। तुमने हम सबकी जान बचाई है। प्रिंसिपल मैम, लालच बहुत बुरी बला है। मेरे लालच की वजह से हम सब इतनी बड़ी मुसीबत में फंस गए। हमें कभी भी किसी भी परिस्थिति में लालच नहीं करना चाहिए। हाँ, चलो अंत भला तो सब भला। हमने भूतिया लूडो को, चुड़ैलों को, सबको नष्ट कर दिया। अब हमारे स्कूल में कोई चुड़ैल नहीं है, कोई भूतिया लूडो नहीं है। सभी टीचर्स, प्रिंसिपल और वो सभी बच्चे माही की बहुत ही ज़्यादा प्रशंसा करते हैं क्योंकि माही की वजह से ही उनकी जान बची थी। और उसके बाद सभी सही सलामत अपने अपने घर पहुंच जाते हैं और अगले दिन स्कूल आते हैं। लेकिन वो स्कूल में आकर किसी को भी भूतिया लूडो के और उस चुड़ैल के बारे में नहीं बताते, इस राज को राज ही रहने देते हैं।